तो आज हम लोग एक नया गेम खेलने वाले हैं ranch simulator. वैसे ये नया गेम नहीं है, पुराना गेम है, बट हाँ नए नए कुछ अपडेट्स आए हैं, तो इसको हम लोग ट्राई करने वाले हैं गाइज, और देखते हैं भाई कितना बढ़िया ये गेम। वैसे ग्राफिक्स से तो बढ़िया ही लग रहा है। ये हमारा कैरेक्टर है जो कि ठीक ठाक है, बट मैं फिर भी कस्टमाइज करूंगा, क्योंकि गेम्स के अंदर जब तक फनी कैरेक्टर्स ना हो तब तक मजा नहीं आता है भाई। अब कस्टमाइज करने का ऑप्शन कब आएगा भाई, कितनी देर हो गई। ओके आ गया फाइनली ऑप्शन। इसके अंदर मेल भी है फीमेल भी है, तो हम लोग मेल लेके चलते हैं। ओके क्या क्या बदल सकते हैं भाई, स्किन का कलर, स्किन का कलर भी बदल सकते हैं, इतना ठीक है। ओ स्किन का भाई लिटरली में कलर पूरा चेंज हो रहा है। ये देखो ग्रीन, ये देखो येलो कलर का बंदा, ये देखो रेड, ये ठीक है। सैचुरेशन फुल एकदम, इस बंदे की brightness full, skin roughness full, सब कुछ फुल कर देता हूँ मैं। बियर्ड वियर्ड, ईयर की शेप अलग अलग तरीके की, यार सब कुछ बदल सकता हूँ मैं। ये ठीक है। बाल बहुत ही अलग अलग है यार इसको। ओ लंबे बाल भी है, बढ़िया, लंबे बाल लेके चलते हैं भाई। दाढ़ी, दाढ़ी भी ले लेते हैं चलो। ओ भाई साहब ये बढ़िया लग रहा है, तो डाकू सा लग रहा है। और बालों का कलर होगा पिंक, यस। ओ तेरी मस्त लग रहा है भाई। अरे वाह, अजीब नहीं लग रहा कुछ ज़्यादा ही, कुछ ज़्यादा ही अजीब हो गया। इतना, इतना पिंक ठीक है। ये तो एलियन सा ही लग रहा है, या फिर ग्रीन। ओ नाइस, ग्रीन भी बढ़िया लग रहा है। रेड बाल भी अच्छे लग रहे हैं इसके। ग्रीन बाल मेरे को भाई लिटरली में ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, मैं यही रख रहा हूँ। थोड़े कपड़े वपड़े बदल दिए जाएं, T shirt, shirt, normal shirt, hoodie. Oh nice, hoodie भी है, हाँ हुडी रखते हैं। जैकेट भी नहीं, नहीं सूट नहीं भाई, जंगल वाला गेम है, हुडी ठीक है, वो भी वाइट कलर का। पैंट की बात की जाए तो जीन्स और शॉर्ट्स भी है, ये ठीक है भाई, बढ़िया है। ओके अपना एकदम मस्त लग रहा है भाई कैरेक्टर तो। ये हुई ना कुछ बात। स्टार्ट करते हैं एक न्यू गेम। ओहो ओ, ओ बाल भा, बा, बालों में ग्लिच है क्या? हेलो, ओ नहीं बाल लहरा तो रहे हैं, बढ़िया सही लग रहा है। चलो भाई <laughs> क्या अजीब सा लग रहा है ये बंदा। तो ये है अपना ब्यूटीफुल सा जंगल, और ये इसका घर है। इसकी जगह का नाम है विलियम्स। अच्छा ऑक्शन वगैरह भी होते हैं यहाँ पर। ओके आगे की तरफ चलते हैं, वहाँ पर एक ब्लू डॉट है, फॉलो करते हैं उस ब्लू डॉट को। वैसे गाइज एक बार मैंने ये गेम ट्राई किया था और उसके बाद मैं भूल गया था इस गेम के बारे में, और फिर मेरे से छूट गया था ये गेम। Flight gamer वाले चैनल पे ट्राई किया था मैंने, तुम लोगों को शायद याद भी होगा। बाकी उसके बाद दोबारा मैंने कभी ट्राई नहीं किया। आज ट्राई कर रहा हूँ, और जब ग्राफिक्स वगैरह फुल्ली अपडेट हो गए हैं तब तो और भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। फिलहाल इसके दादाजी का कुछ तो लेटर होता है, let me read it fast. तो इसके दादा की आखिरी इच्छा थी कि भाई इसका पोता जो है उसके ranch में आए और उसको बढ़िया तरीके से बनाए वगैरह वगैरह।
चलो भाई हमें अपने दादा की विशेष पूरी करनी है, यही अपना टास्क होने वाला है। वैसे वेदर देखो, मौसम देखो और आजू बाजू की सीनरी देखो यार, क्या ही ब्यूटीफुल है, मज़ा आ गया देख के ये सब। ओके हमारे पास एक टेंट भी है, नाइस, इसी में सोएंगे। अरे मेरे को पता है भाई मेरे पास टेंट है ऑलरेडी। ओपन the gate, यहाँ पर हमारे पास एक गाड़ी है। उधर क्या होने वाला है देख के आते हैं। रेडियो है क्या वहाँ पर? अपने दादाजी के पास रेडियो भी था। दादाजी के पास इतना बढ़िया घर था, मेरे को तो बताया नहीं भाई कभी दादा ने। चलो, अरे कैसे दरवाजे खुलते हैं। अरे मैं अटक गया इधर, आगे कैसे जाऊँ? पहले दरवाज़ा बंद करो, इधर आओ। ओके नाइस। अरे घर का तो एकदम बुरा हाल हो रखा है, तूफान वूफान आया लगता है। ये रहा रेडियो, बंद कर दिया। बस बंद करने के लिए आना था मेरे को यहाँ पे। टेंट में चलते हैं भाई सोने के लिए। इसकी जंप बड़ी अजीब लगती है, ये देखो जंप के टाइम पे देखना भाई। <laughs> ये देख रहे हो भाई इसके अजीबोगरीब तरीका है जंपिंग का। थोड़ा सा सोते हैं, अच्छा सोने के लिए और गेम सेव करने के लिए भी। ओके पहले गेम सेव करते हैं और सोते हैं। लेकिन दिन में क्यों सो गया मैं? जगो भाई, दिन में नहीं सोते, काम करना चाहिए दिन में। हम लोग मेहनती बंदे हैं। अबे किधर देख रहा है मेहनती बंदे, इधर देख, सामने कैमरे में देख, कैमरे में, कैमरे में। हाँ हम लोग, अबे अरे मान जा, पिट जाएगा अभी तू। अरे बिल्कुल ही मान नहीं रहा, घूम रहा है। अरे फिर घूम गया। अरे छोड़ो यार, ये कैमरे में देखेगा ही नहीं। हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। क्या क्या है? Remove the obstacle, find the chest upstairs. तो हमें कुछ ऑब्स्टिकल्स हटाने हैं और एक चेस्ट ढूंढनी है। ओ दादा का खजाना, दादा ने खजाना छोड़ा भाई पौधे के लिए। इससे बढ़िया क्या चीज़ हो सकती है? या फिर जायदाद के पेपर्स हो सकते हैं। शायद मैं जायदाद का अगला वारिस बनने वाला हूँ, लेकिन जायदाद के नाम पे ये टूटी फूटी झोपड़ी तो है बस। अपस्टेयर्स बोला है मेरे को, अपस्टेयर्स आ तो गया मैं। ये ऑब्स्टिकल है क्या? क्या है ये? ओके इसको ऐसे हम लोग हटा सकते हैं, समझ गया मैं। सब कुछ तोड़ सकते हैं। और चेस्ट ढूंढनी है। चेस्ट कहाँ है भाई? चेस्ट के लिए सीढ़ियाँ होनी चाहिए ना भाई। सीढ़ियाँ कहाँ से अब घर की? ओके ये रही सीढ़ियाँ। अरे मैं चेस्ट की तरफ जाऊँ कैसे? मेरा सिर अड़ रहा है भाई, बैठ भी नहीं सकता क्या मैं? ओके बैठ के जा सकता हूँ। चलो भाई चेस्ट मेरे खजाने में आ रहा हूँ। और ये क्या खजाने के लिए ट्रैप बिछा रखा है कि दादा ने मेरे? भाई दादा खतरनाक थे, अपने ट्रैप बिछा रखा भाई पोते के लिए। चलो आगे चलते हैं। ओके बहुत सारा गोल्ड नहीं है, एक गन है और पाँच सौ डॉलर। अरे थोड़े ज़्यादा ही रख देते भाई। और एक और चिट्ठी। तो दादा ने हमारे लिए एक गाड़ी छोड़ी है भाई, मतलब गाड़ी इतनी supercar या फिर स्पोर्ट्स कार नहीं, एक टूटी फूटी पुराने ज़माने की, उनके ज़माने की गाड़ी होगी कोई, वो छोड़ी है मेरे लिए। और ये गन छोड़ी है क्योंकि जहाँ पर हम लोग हैं ये जंगली जानवरों से घिरा हुआ इलाका है, इसीलिए हमारे दादा समझदार तो थे भाई, इतना तो मानना पड़ेगा भाई। कितने सारे टास्क आ गए हमारे लिए।
अरे गाड़ी पुर्जों में छोड़ी है मेरे दादाजी ने भाई। दादाजी चाहते थे कि मैं मेहनत करूँ हर चीज़ के लिए। गाड़ी भी डायरेक्ट नहीं मिलेगी भाई, पहले इसमें पहिए लगाओ, इंजन लगाओ, पता नहीं क्या क्या लगाओ, तब जाके गाड़ी तैयार होगी। ठीक है, कोई बात नहीं, दादा को दिखाना पड़ेगा, लेकिन दादा तो शायद निकल लिए भाई, कोई बात नहीं, उनको ऊपर से दिखाना पड़ेगा कि हम लोग बहुत मेहनती है। चलो भाई इकट्ठे करते हैं सामान। सबसे पहले पहला टायर उठाओ भाई, टायर लगाओ भाई, टायर फिर से उठाओ भाई, टायर फिर से लगाओ भाई टायर। ये क्या है भाई? आ, अरे ये कहाँ लगेगा? इंजन, इंजन था क्या या फिर क्या था वो? फ्यूल टैंक? हाँ फ्यूल टैंक था वो। इधर भी कुछ आइटम पड़े हुए हैं क्या? ओके एक टायर यहाँ पर है। अरे दादाजी ने तो पूरी पजल बना रखी है मेरे लिए। गाड़ी रेडी हो गई क्या? नहीं अभी नहीं हुई, क्या बाकी रह गया? अच्छा फ्यूल। अबे नहीं, सीट्स भी नहीं है उसके अंदर क्या? अरे दादाजी कम से कम बैठने के लिए तो जगह छोड़े थे, ये चुभ जाती है अभी मेरे पिछवाड़े में अगर बैठ जाता तो मैं। ओ ओ ओ ओ जंगली जानवर के नाम पे यहाँ पर हिरन आ चुका है। रुक जा बेटा, रुक जा, रुक जा, आ, सवारी करने दे, रुक जा, भाग गया। वैसे गाइस गेम की जो क्वालिटी है, ग्राफिक्स है, वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुके हैं। मज़ा आ रहा है भाई गेम खेलने में ये वाला। तो अब सीट इधर उधर पड़ी हुई है, एक और सीट होगी शायद, दादा की गाड़ी है, टू सीटर, दादा और दादी घूमते होंगे इसी में, लॉन्ग ड्राइव पे जाते होंगे भाई। दूसरी सीट कहाँ पड़ी हुई है? अरे गाड़ी का एक एक पुर्जा फेंक दिया भाई दादा ने मेरे, बम्पर उठा के अलग फेंक दिया है, सीट किसी और कंट्री में पड़ी हुई है, फ्यूल टैंक कहीं और पड़ा हुआ है। क्या ये, ये एक सीट बताओ उधर है, ये क्या, ये क्या चीज़ है भाई? इसके ग्रीन बाल बड़े मस्त लग रहे हैं भाई, ग्रीन ग्रीन जंगल में ग्रीन ग्रीन बाल। ओह ओ गाड़ी ready, car is ready, fuel ये रहा। कहाँ लगाना है, लगाना कहाँ है इसको? हैं? अच्छा इसके अंदर भाई फ्यूल ही नहीं है, तो हमें गाड़ी के अंदर बैठना है और पहले फ्यूल भरवा के लाना है। चलो भाई ये भी ठीक है। ओके वो रही डेस्टिनेशन। ओ भाई सब गाड़ी की हैंडलिंग कितनी स्मूथ हो गई है। पहले मेरे को याद है भाई जब मैंने ये खेला था, ट्राई किया था, इतनी बुरी हैंडलिंग थी, बट now भाई क्या, ओ हो ओ हो क्या ब्यूटीफुल हैंडलिंग है। थोड़ा सा हल्का सा कहीं कहीं लैग है बट चल जाएगा भाई अपना काम। वैसे भी अभी भी ये डेवलपिंग फेज में है, पूरी तरह डेवलप्ड हो जाएगा गाइज ये दो चार हफ्तों में शायद। ओके गैस स्टेशन पहुंच गए हम लोग, यहीं पे आना था। ये उठाई कैन, इसको लगाया इधर, इसको लगाया इधर और स्टार्ट कर दी भाई रिफ्यूलिंग। पैसे कटते जा रहे हैं भाई, एक एक डॉलर, क्या पटापट पैसे कट रहे हैं भाई, बहुत ही बढ़िया। लगाते हैं इसे गाड़ी के अंदर। ओके तो इतना फ्यूल आ चुका है गाड़ी के अंदर। एक काम करते हैं वापस इसे रिफिल करवा लेते हैं। इसको रखते हैं बैक में। भगाओ भाई जंगल में गाड़ी भगाओ फुल स्पीड में। ओ तेरी भाई 50 किलोमीटर पर आवर जंगल में ऑफ रोडिंग कर रही है गाड़ी, दमदार है भाई मेरी। अभी मेरे को जाना है एक रियल एस्टेट एजेंट से बात करने के लिए। चलो आ गए यहाँ पे। क्या ड्रिफ्ट मार रहा हूँ भाई मैं, गाड़ी का इंजन तो बंद कर दूँ।
हाँ इससे बात करना है। और ऑटोमे नहीं ऑटोमेटिक कहाँ हुआ ये? हेलो मैडम, क्या बात करनी है आपसे? पूछ रही है कि मैं नया वाला मालिक हूँ क्या? यस मैं नया मालिक हूँ उस जगह का। तो ये कह रही है कि भाई ये मेरे को एक कंस्ट्रक्शन मैनुअल देने वाली है जो मेरे को हेल्प करेगी कि भाई किस तरीके से ranch बनाना है। लेकिन इसने मेरे को कहा है कि मैं, मेरे पास जितना इलाका है मैं उतने इलाके में ही ranch बना सकता हूँ, ये नहीं कि जंगल में कहीं भी मुँह उठा के बना दिया। गुड लक कह रही है, thank you. तो अपने को ranch मैनुअल नहीं कंस्ट्रक्शन मैनुअल मिल चुकी है। और कहाँ जाना है? यहाँ से पानी पीना है क्या? बाहर निकलते हैं, दरवाज़ा बंद कर देते हैं। मैं क्यों उसके लिए दरवाज़ा बंद कर रहा हूँ, खुद बंद कर। अब कहाँ जाना है? इधर इधर किससे बात करनी है भाई? अरे कैसे एक तो दरवाजे खुल रहे हैं। हाँ सर जी बोलो, क्या हो गया? ओके तो हम लोग इस गाड़ी वाड़ी भी खरीद सकते हैं नई नई, और जो हमारे पास ऑलरेडी कार है उसको भी अपग्रेड करवा सकते हैं। समझ गया मैं, बढ़िया तरीके से समझ गया। ये देखो यहाँ कंप्यूटर से हम लोग नई नई गाड़ियाँ खरीद सकते हैं। और आ भाई साहब, अरे तेरी, ओहो ओहो, क्या क्या गाड़ियाँ हैं, supercar, ओ ट्रक व्रक भी आ गए गेम के अंदर, ये कब हुआ? हाँ, भाई साहब पता नहीं क्या क्या है यार। अबे तेरे पास तो बस यही है गाड़ी, बाकी गाड़ियाँ कहाँ से लाएगा भाई तू? कस्टमाइज भी करवा सकते हैं। तो मैं क्या सोच रहा था भाई, ज़रा चलते हैं देखते हैं भाई क्या क्या मतलब गाड़ी में क्या कलर वलर चेंज करेगा। ओके कलर चेंज करेगा, क्या कलर करवाऊँ मैं? पीला, नीला, ब्लैक नहीं है क्या भाई? ओ वाइट भी है, वाइट रखते हैं यार, या फिर ये, हाँ ठीक है। पचास डॉलर ले लिए इसके, चलो कोई नहीं, बढ़िया लग रही है अब गाड़ी, थोड़ी सी ज़्यादा बढ़िया भी नहीं लग रही है, हाँ लेकिन ठीक ठाक लग रही है यार। मैं कैसा लग रहा हूँ, हरे बालों वाला बंदा शॉर्ट्स में गाड़ी चला रहा है, वाह भाई। अच्छा रेडियो भी इंस्टॉल करवाना है मेरे को, लेकिन मेरे को नहीं चाहिए भाई रेडियो, ज़बरदस्ती है कोई। चलो रेडियो लगवा लिया। अब हमें एक नए स्टोर जाना है। I guess ये वही स्टोर है जहाँ पर हम लोग अपना सामान वगैरह बेच सकते हैं। चलो देखते हैं क्या सीन है वहाँ का। अरे रास्ते बड़े ऊबड़ खाबड़ हो गए यार, अब मेरी गाड़ी इन्हीं रास्तों में फंस गई। अबे मैं उस पार कैसे जाऊँ, मैं इधर फंस गया जंगल के, और आ मेरी गाड़ी उड़ गई। इधर अगर किसी को चोट लग जाए तो डॉक्टर हॉस्पिटल कुछ है यहाँ पे? हाँ, इलाज कौन करेगा भाई? हार्डवेयर स्टोर, भाई चीज़ें तो मस्त अपग्रेड हो चुकी है, देख रहे हो रोड वोड पता नहीं क्या क्या बन चुका है यार। अरे वाह बढ़िया जगह लग रही है। तो मॉल है क्या? ये वही स्टोर है जहाँ पर सामान बेचते हैं। I know this. ये देखो ये रहा, यहाँ पर हम लोग चीज़ें खरीद भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं। अभी फ़िलहाल ना मेरे को कुछ ख़रीदना है ना मेरे को कुछ बेचना है, या फिर ख़रीदना है यार। मैं एक ये और एक ये एक्स खरीद लेता हूँ, ये दोनों हेल्प करेंगे भाई जंगल के अंदर सर्वाइव करने में। यस खरीद लिया मैंने, क्योंकि लिटरली में भाई हम लोग जंगल में हैं, अगर हमारे पास कुल्हाड़ी और क्रोबार नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा भाई ज़िंदगी में। इसलिए कुल्हाड़ी और क्रोबार का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और एक चीप टेबल सौ भी चाहिए, लग्जरी वाले के लिए पैसे नहीं है मेरे पास। चलो दो सौ डॉलर की ये है, चेकआउट करते हैं इसे भी। ये रहे अपने तीनों के तीनों आइटम्स।
एक्स अपने पास रखते हैं, क्रोबार भी अपने पास ही रखते हैं। और ये नई सौ मशीन खरीदी है, ये अपनी गाड़ी पे रखते हैं। अरे जगह नहीं है भाई, हाँ यहाँ रख दी। अभी हमें सेलर से भी बात करनी है। अरे कौन सा है सेलर, कौन है सेलर? सामने आ मेरे, और उधर है। अब वो सेलर कौन है यार, क्या क्या आ गया है गेम के अंदर। वैसे गाइज ये चल रहा है फ्लाइट्स वीक और I know तुम लोग काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे हो फ्लाइट्स वीक को, तो लाइक करो यार वीडियो को। तुम लोग लाइक नहीं करते भाई, जाओ अभी के अभी लाइक करो ताकि मेरे को पता चले yes you are enjoying flights week. बाकी एक नया पूरा मोहल्ला बस गया है यार यहाँ पे, पहले मोहल्ला हुआ नहीं करता था शायद। हाँ पहले मोहल्ला कहाँ था, ये सिर्फ एक दुकान थी, अब पूरा मोहल्ला वोहल्ला सब बस गया। क्या बात है, गेम की दुनिया भी आगे बढ़ रही है धीरे धीरे। वैसे फ्लाइट्स वीक में मुझे कौन कौन से गेम और ट्राई करने चाहिए कमेंट में जाकर बताओ। और ranch simulator की हम लोग सीरीज कंटिन्यू करने वाले हैं गाइस, क्योंकि ये बिल्कुल सीरीज वाला गेम है, इसकी आराम से हम लोग बहुत सारे अपग्रेड्स कर सकते हैं जिस तरीके से car for sale में होते हैं। तो I guess मज़ा आने वाला है। तुम लोग जाओ भाई लाइक करो फटाफट से वीडियो को भाई। तो इधर है सेलर, कौन है सेलर? सामने आओ ये मेरे। हेलो आंटी जी। तो सामान यहाँ से हम लोग खरीद बेच सकते हैं, सामान नहीं जानवर खरीद या बेच सकते हैं, और गन वगैरह, दूध की कैन वगैरह। ओके तो यहाँ पर फार्मिंग रिलेटेड सारा सामान मिलेगा भाई, फार्मिंग भी कर सकते हैं हम लोग। अरे वाह वाह वाह, मज़ा आएगा मज़ा आएगा भाई, कंटिन्यू करने मज़ा आएगा। फिलहाल हमें यहाँ से दो चिकन खरीदनी है और एक एग बास्केट खरीदनी है। चिकन कहाँ है बे? सफ़ेद, काली या फिर ब्राउन? भाई घासों में काली चिकन तो तीनों ही कलर दिखेंगे आराम से। एक ब्राउन खरीदते हैं, एक वाइट खरीदते हैं, चलो। और एक एग बास्केट कहाँ है? एग बास्केट सब खरीद डालते हैं। कहाँ है मेरा सारा आइटम? हेलो, अरे मेरी मुर्गियाँ कहाँ हैं? मुर्गियाँ बास्केट, अरे ये रही मेरी मुर्गियाँ। यार मेरी ट्रॉली भर गई है भाई, सामान कहाँ रखूँ मैं? फिक्स करना पड़ेगा, रुक जाओ। पहले इससे इस तरीके से साइड में बढ़िया से, फिर इसे उठाओ बढ़िया से इस तरीके से, बढ़िया। अब एक बास्केट को इधर ही फिट कर देते हैं आराम से। मुर्गियों के लिए पूरी जगह होनी चाहिए मेरी गाड़ी पे, आराम से बैठनी चाहिए मुर्गियाँ भाई। अरे मुर्गी उधर कहाँ जा रही है, इधर आ। अरे गर्दन से उठा ली मैंने मुर्गी। चल मुर्गी भाग मत जाइए यहाँ से। अरे अंडा दे दिया इसने। नहीं नहीं अंडा नहीं है, <laughs> मेरी गाड़ी के पीछे का कनेक्टर है। मैं सोच रहा अंडा दे दिया इसने इधर ही। अब इन दोनों मुर्गियों को लेके ranch पहुंचना है, ranch. और ranch का रास्ता कौन बताएगा मेरे को? अरे ये तो रब बना आ रहा ब्लू डॉट, वही है हमारा ranch. गाड़ी ज़्यादा लंबी नहीं टिकने वाली, दादाजी की आखिरी निशानी है, गाड़ी टूटेगी जल्दी, तुम लोग देखना। अब इन चिकन्स को कहाँ पर फेंके भाई? इधर ही फेंकते चलो भाई बैठो उधर, मजे करो, अंडे देते रहना, और जब भी अंडा दो चिल्ला देना ताकि मैं बेच सकूँ अंडों को। अभी मुझे इनके लिए अनाज लाना है और पानी भी लाना है, मतलब क्या है ये? रुक जाओ भाई, फिर इन्हें इधर नहीं उतारते हैं, उधर कहीं लेके चलते हैं जहाँ पे पास में अनाज हो। या फिर रुको यार, इधर ही रखते हैं, सारी जगह तो अपनी ही है। इधर फ्रिज में पड़ा है अनाज। वाह भाई, दादाजी के पास टूटा फ्रिज भी है।
अनाज को यहाँ पे घेर देते हैं ऐसे, कैसे? लो भाई, और ये अनाज बिखर गए नीचे। यार सो जाना चाहिए, रात सी हो रही है थोड़ी। Good morning everyone. Plane crash हुआ है क्या यहाँ पे? पंखुड़ियाँ किसकी? अच्छा नहीं, विंडमिल की हैं। तो अपने को भाई पानी भी भरना है इनके लिए। मुर्गियों के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ रही है यार। अनाज कहाँ फेंका, मतलब रखा था इनका अनाज कल रात को, ओ वहाँ पे इधर ही पानी रखते हैं। अब बाल्टी चाहिए। दादाजी ने सारा जुगाड़ कर रखा है मेरे लिए। और आप कौन से जमाने की बाल्टी है भाई, पेड़ काट के बाल्टी बनाई है लगता है। और यहाँ पे इधर से ऐसे पानी चला जाएगा, समझ गया। अब हमें I guess इन मुर्गियों के लिए एक छोटा सा, छोटा सा, ज़्यादा बड़ा नहीं, घर बनाना है। तो बनाते हैं फिर, दिक्कत किस बात की है यहाँ से। अरे भाई मेन्यू दिखाओ मेरे को। अरे पहले पढ़ने तो दो भाई क्या क्या था। अरे ये ये सब बनाना पड़ेगा क्या, क्या है ये? स्मॉल कूप बनाना है भाई। कितना बड़ा कूप बना रहा हूँ मैं। घर का भी पूरा है भाई ब्लूप्रिंट। बार्न भी बना सकता हूँ मैं आगे जाके। हाँ हमें स्मॉल कूप बनाना है, ये बनाना है हम लोगों को। तो ये तो आराम से बन जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहीं बना दूँ क्या? हाँ गैरेज के आगे ही बना देते हैं यहाँ पे। Let's go. तो बिल्ड करते हैं, क्या क्या चाहिए। पंद्रह वुड के प्लैंक चाहिए बस, और पांच मुर्गियाँ ज़्यादा से ज़्यादा रख सकते हैं। अब लकड़ियों को जुगाड़ करना पड़ेगा, और वो जो हम लोग टेबल सॉ लाए हैं उनका जुगाड़ करना पड़ेगा। चलो भाई सारी चीज़ों का बारी बारी इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले तो लकड़ी लानी पड़ेगी, और लकड़ी मिलेगी मेरे को जंगल से, और जंगल के तो बगल में मैं हूँ ही ऑलरेडी। सबसे पहले तो इस मशीन को लगाते हैं कहीं पे, यहाँ लगाता हूँ गेट पे बिल्कुल ही यार, लेकिन गेट पे चलो इधर लगाते हैं, इधर साइड में, यहाँ पे सही रहेगी ये मशीन, काम जल्दी जल्दी होगा। अब उस टेबल सौ के अंदर भी फ्यूल लगेगा। अरे वाह भाई, पूरा रियलिस्टिक बना रखा है बिल्कुल ये तो। अब हमें लकड़ियाँ उठानी है, लकड़ियाँ कुछ पड़ी हुई हैं ऑलरेडी कटी हुई, यहाँ पे ये रही। और इन लकड़ियों को अभी हम लोग काट के मुर्गियों के लिए घर बना सकते हैं। समझ रहे हो भाई तुम लोग, क्या ये अलग ही हिसाब किताब चल रहा है, बिल्कुल रियलिस्टिक जिंदगी चल रही है। बाकी ये हरे बालों वाला और छोटी पैंट वाला बंदा कितने दिन तक सरवाइव कर पाता है इस जंगल में, देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस। और तुम लोग इसकी अगर एक फुल फ्लेज्ड सीरीज चाहते हो तो ज़्यादा लाइक करो भाई और कमेंट करो, ताकि अ, मेरे को याद रहे कि इसकी सीरीज कंप्लीट करनी है, वरना ब्रैम्बल द माउंटेन किंग वाली भी सीरीज आनी थी, उसके बारे में मैं भूल ही गया, उसको भी, उसको भी कंटिन्यू करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। बस तुम लोग कमेंट करो भाई, तभी तो याद आएगा मेरे को। बनाते हैं इनके लिए घर, मेरे लिए घर है नहीं, इनके लिए पहली बनाऊं मैं। एक साथ बहुत सारे नहीं उठा सकता क्या? अरे उठा लिए तो, पेड़ चाहिए पेड़, अब पेड़ नहीं है मेरे पास। मुर्गियों शर्म करो, मैं कितनी मेहनत कर रहा हूँ, तुम लोग बस दाना चुग रही हो। पेड़ काटने के लिए मेरे पास जुगाड़ है। अच्छा कुल्हाड़ी इसके पास पहले से ही है, नाइस। अरे नहीं नहीं, कुल्हाड़ी तो खरीदी थी। चलो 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 फटाफट काम करते रहो।
अरे यार पूरी मशीन ही उठा ली मैंने वापस से। फाइनली इनका घर है रेडी, बढ़िया लग रहा है यार। ओ आ जाओ मुर्गी हो, आ जाओ, तुम्हें तुम्हें तुम्हारा नया घर दिखाता हूँ मैं। कहाँ से कहाँ से अंदर जाएंगे ये लोग? ओके यहाँ से। ये लो मुर्गी हो, तुम्हारा नया नवेला घर। एक मुर्गी आ गई, दूसरी को पकड़ के लाते हैं। ओए ओए गर्दन दबोच ली, टेंशन मत ले, मुर्गी मरेगी नहीं। चिल्ला मत, चिल्ला मत, अरे चिल्ला मत, सर में दर्द कर दिया इस मुर्गी ने। अरे वो मुर्गी शांति से पकड़ के लेके आ गया मैं, ये चिल्ला रही है। अरे चुप हो जा, छोड़ रहा हूँ भाई। ओके फाइनली शांत हुई है। इनको खाना कहाँ से मिलेगा भाई? खाना चाहिए होगा तो मैं ये खोल दूंगा और ये यहाँ पर आ जाएंगे सिंपली ये मुर्गियाँ। ऐसी मिल पाएगा या तो इसको खुला ही रखते हैं, जब भी भूख लगेगी अपना बाहर आ जाएंगी ये। फिलहाल तो गाइस बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है अपना ये जीवन, क्योंकि जंगल के अंदर रहना वो भी हरे बालों वाले इंसान के लिए आसान काम तो नहीं है। अबे यार कैमरे की तरफ कभी देख ले। तो सरवाइव करेंगे इस जंगल में, देखते हैं गाइस क्या होता है आगे। बहुत ही ज़्यादा आसान नहीं कहूँगा मैं और बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं कहूँगा, मज़ेदार होने वाला है ये सफ़र। तो वीडियो आज की पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना। नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे जिसमें शायद हम लोग अपना ranch बिल्ड करेंगे आगे, तोड़ फोड़ के पुराना वाला। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, गुड बाय।